नमस्कार बच्चों, कैसे हो? हम chapter number six three dimension geometry कर रहे थे। उसमें हम थ्री क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर फोर स्टार्ट करेंगे। क्या करा है? फाइंड पी। पी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्या लाइंस, एक तो लाइन ये दे रखी है एंड सेकंड लाइन ये आर राइट एंगल, यानी कि दोनों क्या है, यानी कि cos of theta is equal to zero अब की बार क्या है, गिवन है। Cos of theta means A one A two plus B one B two plus C one C two is equal to zero, ये गिवन है। ए वन क्या है, डायरेक्शन रेशियो फर्स्ट लाइन का एक्स के with respect to, B one Y के, सी वन जेड के। ए टू किसके, एक्स के, इसका बी टू वाई के और सी टू जेड के विद रिस्पेक्ट टू है। तो सबसे पहले तो हमें इक्वेशन में ये देखना है क्या इक्वेशन कार्टेशियन फॉर्म में है, नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x के पास पॉजिटिव होना था तो नेगेटिव वन लेंगे तो x नेगेटिव वन और नेगेटिव को नीचे चेंज करेंगे तो नेगेटिव थ्री। अब यहाँ से सेवन कंप्लीट कॉमन लेंगे तो कितना मिलेगा, सात से तो सेवन बाहर हो जाएगा, तो ये कितना आएगा, y negative two upon two P, ठीक है। अब ये सेवन को कंप्लीट कैंसिल करना है तो सेवन से मल्टीप्लाई करें और सेवन से डिवाइड करें तो ये क्या हो जाएगा, सेवन से सेवन कैंसिल आउट, तो ये इक्वेशन बन गई हमारी। अब z negative three upon two as it is, ठीक है। अब सेकंड से करते हैं, सेकंड से करेंगे तो हमारे पास क्या है, नेगेटिव कितना आना चाहिए, सेवन, ठीक है। नेगेटिव सेवन कॉमन लेंगे तो ये मिलेगा x और ये क्या मिलेगा, नेगेटिव वन अपॉन कितना, थ्री पी। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो सेवन नेगेटिव सेवन से मल्टीप्लाई से नेगेटिव सेवन से डिवाइड, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इज इक्वल टू ये value y negative five upon one as it is, इसमें से नेगेटिव कॉमन लेंगे तो z negative six upon negative five हो जाएगा। अब हमें पता है ए वन क्या हमारा ये, ए टू क्या हमारा ये, बी, बी वन क्या है ये, सी वन क्या है ये, और ये बी टू और ये सी टू, इनकी प्रोडक्ट क्या लेके चलना है हमें, जीरो के बराबर लेके चलना है। तो यहाँ से लेंगे नेगेटिव थ्री और नेगेटिव ये है तो कैंसिल आउट होके कितना मिलेगा, three into three P upon seven plus इनका करेंगे तो two P upon seven plus और ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा five ten is equal to zero. LCM seven लेंगे तो ये क्या हो जाएगा सेवेंटी और कंप्लीट के नीचे क्या हो जाएगा सेवन एलसीएम, ये उधर जाएगा जीरो, कितना हो गया nine P plus two P, उधर लेके जाएंगे तो सेवन टी, ठीक है।
तो ये क्या हो जाएगा, eleven P is equal to seventy और पी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, सेवेंटी अपॉन इलेवन। यही हमारा आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव से स्टार्ट करते हैं। फाइव का फर्स्ट पार्ट करते हैं। क्या कह रहा है, फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस। यहाँ से हम तीन बातें सीखेंगे। क्या परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए यहाँ से अगर तीन चीजें इस डायग्राम से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। एक तो क्या P की Q की वैल्यू, ठीक है, find the value of a value of Q, ठीक है, वैल्यू ऑफ ए क्यू। दूसरा क्या निकाल सकते हैं, वैल्यू ऑफ ए ना डिस्टेंस, डिस्टेंस पी क्यू, ठीक है। और तीसरी क्या निकाल सकते हैं, image of a of a P, ठीक है। ये तीन चीजें निकाल सकते हैं। इन तीनों को सेम पैटर्न से ही काम करेंगे। जो चीज हमसे पूछेगा, देखो सबसे पहले क्यू निकालेंगे। क्यू तक निकालने का तरीका क्या रहेगा, सेम। फिर क्यू निकल जाएगा तो इमेज का और डिस्टेंस का अलग से फॉर्मूला लग जाएगा इन पे, तो सेम ही रहेगा। तो क्यू की वैल्यू निकालना तो हर क्वेश्चन में क्या होगा, कंपलसरी होगा, क्योंकि जिसमें आपके पास क्या निकालना जरूरी होगा, इमेज पूछा होगा या फिर क्या पूछा होगा, डिस्टेंस पूछा होगा, तो किसकी वैल्यू निकालना जरूरी होगा, क्यू की, ठीक है। और क्योंकि हर क्वेश्चन में कंपलसरी होगा तो हम सेम तरीका ही यूज करेंगे। यहाँ पे डिस्टेंस जो हमने फॉर्मूला यूज किया था वो यूज नहीं करेंगे, हम सेम डिस्टेंस का कैसे करेंगे ये यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। क्या है हमारे पास, ये पॉइंट है टू वन थ्री, इस पॉइंट से एक्स एक्सिस से हमें पता है ये क्या है एक्स एक्सिस, और क्यू किस पे है, एक्स एक्सिस पे। तो इसका अर्थ है हमारे पास किसकी वैल्यू है, हमारे पास क्यू की एक्स की वैल्यू है, तो इसको हम वन यूनिट मान सकते हैं, ठीक है। हमें नहीं पता कि एक्स एक्सिस पे वन पे है, टू पे, थ्री पे है, लेकिन हम अज्यूम कर लेते हैं। बाकी क्या रहेंगे, जीरो, क्योंकि क्या है वाई और जेड क्या होंगे यहाँ पे, जीरो, ठीक है। ए यूनिट मान सकते हैं, वन यूनिट मान सकते हैं अपनी मर्जी से। तो हमने क्या मान लिया, वन। तो हमें पता है इसकी कार्टेशियन इक्वेशन निकालते हैं, ठीक है। और एक पॉइंट हमने क्या मान लिया, ये ओरिजिन है हमारा, ये क्या है, जीरो जीरो जीरो, ये जीरो जीरो है एक्स एक्सिस का, और ये एक पॉइंट दूरी गया है, तो ये पॉइंट क्या होगा, क्यू वन जीरो जीरो, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इक्वेशन बनाते हैं, ठीक है। ये मान लिया ए और क्यू, तो equation of A Q, A Q की इक्वेशन निकालेंगे तो पासिंग पॉइंट क्या हुए हमारे, जीरो जीरो, तो एक्स नेगेटिव जीरो अपॉन कितना, one, is equal to Y negative zero upon में, क्योंकि डायरेक्शन रेशो करना है ना, वन माइनस जीरो करेंगे तो जीरो वन ही आएगा, zero minus zero, zero minus zero, direction ratio भी क्या आने हैं, वन जीरो जीरो ही आने हैं, तो जीरो, और Z negative zero upon zero, तो इक्वेशन क्या मिली, X upon one, Y upon zero, Z upon zero.
यहाँ तक हर क्वेश्चन में आपको क्या करना है, सेम काम करना है, यानी कि कार्टेशियन फॉर्म बना लेनी है हमें। अगर कार्टेशियन फॉर्म नहीं बनाओ, वेक्टर फॉर्म पे भी आप ऐसे ही कर सकते हो, अदरवाइज आप कार्टेशियन फॉर्म बनाओ और सेम काम करते रहो, ठीक है। यहाँ तक सभी क्वेश्चन में जो आगे डिस्टेंस के होंगे सब में ये काम करना है। हम इसको आर्बिट्रेरी लैम्डा के इक्वल मान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू क्या आएगी, लैम्डा, y की वैल्यू क्या आएगी, जीरो, और z की क्या आएगी, जीरो, ठीक है, क्योंकि यहाँ से इक्वलिटी होल्ड कराएँगे तो ये हमारे पास क्या होगी, इक्वलिटी होल्ड होगी। अब बात आती है तो ये क्या है, अब ये वैल्यू किसकी है, Q की, तो value of Q, value of a Q, यहाँ पे मैं ए बी सी कुछ भी मान सकता था, इसलिए तभी कह रहा हूँ वन भी मान सकते हैं। तो लैम्डा जीरो और जीरो यह है। निकालना क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो हमें पता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए हमें क्या यूज करना है यहाँ पे। अब यहाँ से हमें ये एग्जैक्ट, अगर आप सोच रहे हो पी क्यू की डायरेक्ट डिस्टेंस निकालें तो देखो मैंने वन जीरो जीरो माना है, ये तो जीरो होने हैं, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है, वन ही होगा, क्योंकि ये हमने अज्यूम, अज्यूम अपनी मर्जी से किया है। तो एग्जैक्ट में अगर वन ही होगा तो डायरेक्ट हम डिस्टेंस बाद में निकालेंगे, लेकिन हम पहले इसकी वैल्यू ऐसे ही निकालेंगे। अब बात आई हमारे पास Q की वैल्यू है और P की वैल्यू है, तो हम क्या निकालेंगे, direction ratio, direction ratio of a P Q, ठीक है। पी क्यू का डायरेक्शन रेशो निकालेंगे तो हमें पता है क्या होगा, लैम्डा माइनस टू कर सकते हैं या टू माइनस लैम्डा, तो lambda minus two, lambda minus two comma zero minus one तो minus one, zero minus three तो माइनस थ्री, ठीक है। ये हमारे हो गए डायरेक्शन रेशो। अब हमें पता है direction ratio of a A Q, direction ratio of a A Q, A Q के डायरेक्शन रेशो निकालेंगे तो क्या आएगा, वन जीरो जीरो, यही आएगा, क्योंकि one minus zero, zero minus zero, zero minus zero ये आ गया। अब ये बताओ मेरे को, ए क्यू और पी क्यू परपेंडिकुलर है या नहीं है? परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर है तो दो लाइन अगर परपेंडिकुलर हैं तो उनके डायरेक्शन रेशो का मल्टीपल क्या होता है, जीरो होता है। तो इन दोनों का क्या होगा, यानी कि P Q perpendicular A Q, ठीक है, P Q perpendicular A Q, so इनके डॉट प्रोडक्ट किसके बराबर आएगी, जीरो के। तो lambda negative two into one करेंगे तो क्या रहेगा, यही रहेगा। जीरो से करेंगे तो जीरो, जीरो से zero is equal to zero, तो लैम्डा की वैल्यू क्या आई, टू। तो क्यू की जो वैल्यू है हमारी क्या है, टू, ठीक है, यहाँ टू हो जाएगा। एग्जैक्ट में ये पॉइंट क्या था, टू था। अब हमें पता चल गया। अब हम क्या निकालेंगे, कि पी क्यू निकालेंगे, पी क्यू डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है। पी क्यू डिस्टेंस निकालते हैं तो क्या मिलेगा, डिस्टेंस का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर, ये होता है। तो यहाँ से निकालेंगे तो कितना मिलेगा, टू माइनस टू जीरो का square plus zero minus one one का square one, zero minus three three का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नाइन का रूट, तो कितना आ जाएगा टेन रूट, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास, डिस्टेंस है। तो डिस्टेंस किसी न किसी यूनिट में होती है, क्या पता ये सेंटीमीटर में है या किसमें, तो इसमें क्या लगा देंगे, यूनिट्स, ठीक है, यूनिट्स का लगा देंगे। तो ये हो गया हमारा फिफ्थ क्वेश्चन का first part. Next question number six है, find the foot perpendicular. Foot perpendicular means जो अभी अभी हमने क्वेश्चन किया था, तो यहाँ पे हमने क्या किया था, पी क्यू, ठीक है, पी और क्यू। क्यू क्या है, फुट परपेंडिकुलर ही तो है, फुट की जो वैल्यू है वही हमें निकालनी है, यानी कि क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ये हमारी क्या है, इसकी इक्वेशन है, ये मान लो ए और बी है, A B equation, A B की इक्वेशन है ये, ठीक है। तो इसका अर्थ है फिर से हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, क्यू की। मैंने तीन बातें बताई थी, क्या यहाँ पे क्यू की वैल्यू निकालना, डिस्टेंस निकालना और क्या निकालना, इमेज। तो पी की इमेज होगी वो ऐसे नीचे आएगी, आगे क्वेश्चन आएँगे तब करेंगे हम, ठीक है। तो जो भी है कार्टेशियन इक्वेशन इसने खुद गिवन है, तो इसको क्या करना है, x negative six upon three is equal to y negative seven upon two is equal to z negative seven upon negative two, ठीक है। इसको क्या मान लेना है, किसी न किसी आर्बिट्रेरी लैम्डा के इक्वल मान लेना। तो इसको कंपेयर करेंगे तो कितना मिलेगा, three x is equal to three lambda और सिक्स उधर जाएगा तो प्लस का सिक्स, और y is equal to कितना आएगा, टू लैम्डा, नेगेटिव का उधर आके क्या बन जाएगा, पॉजिटिव, और z is equal to कितना आएगा, नेगेटिव टू लैम्डा प्लस का सेवन, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आर्बिट्रेरी, ये पी पॉइंट की वैल्यू हमारे पास वन टू थ्री, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, for any lambda, for any lambda value of a Q, Q की वैल्यू क्या होगी, यही मान लेते हैं, three lambda plus six comma two lambda plus seven comma negative two lambda plus seven. आप सोचोगे कि क्यू की वैल्यू ये कैसे हो सकती है, मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करता हूँ। मान लो लैम्डा की वैल्यू मैंने क्या रखा, वन रखा, तो क्या आएगा ये नाइन, ठीक है, ये भी वैल्यू आएगी, ये भी वैल्यू आएगी, हो सकता है वो वैल्यू ये हो, ठीक है। मैं लैम्डा की वैल्यू को और चेंज करूँगा, हो सकता है ये भी हो, लैम्डा की और चेंज करूँगा, ये हो, ये हो, इधर हो, इधर हो, इधर भी हो सकती है। कभी ना कभी मैं कोई ना कोई वैल्यू रखूँगा लैम्डा की, तो क्या ये भी आएगी या नहीं आएगी। हो सकता है ये आर्बिट्रेरी पॉइंट है, इनफाइनाइट पॉइंट है, अलग अलग वैल्यू आती रहेगी।
मैं तब तक वैल्यू को चेंज करता रहूँगा तब तक क्यू पॉइंट की वैल्यू ना आए, तो इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि किसी न किसी आर्बिट्रेरी लैम्डा के लिए क्यू मान लिया ये, ठीक है। तो क्यू की वैल्यू पता चल गया। अब हमें पता है direction ratio of a P Q, P Q का डायरेक्शन रेशो निकालते हैं तो three lambda plus six minus one करेंगे तो कितना मिलेगा, थ्री लैम्डा प्लस फाइव, ठीक है। टू लैम्डा प्लस सेवन में से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो two lambda plus five comma, इसमें से थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नेगेटिव टू लैम्डा और कितना मिलेगा, प्लस का फोर, ठीक है। ये डायरेक्शन रेशो पी क्यू के, जबकि direction ratio, direction ratio of A A B, A B के डायरेक्शन रेशो क्या है हमारे पास, यहाँ से क्लियर है हमारे पास थ्री टू और नेगेटिव टू, तो कितने होंगे थ्री टू नेगेटिव टू, ठीक है। अब हमें पता है P Q perpendicular A B, ठीक है, पी क्यू क्या है, परपेंडिकुलर है ए बी पे, तो हमें पता है क्या होगा, A one A two plus B one B two plus C one C two is equal to क्या मिलेगा, जीरो। तो यहाँ से इनकी प्रोडक्ट करेंगे तो थ्री से इसकी प्रोडक्ट करेंगे कितना मिलेगा हमारे पास, three three nine lambda plus का फिफ्टीन, टू से करेंगे तो प्लस फोर लैम्डा प्लस का टेन, और नेगेटिव से करेंगे तो positive four lambda negative eight is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से करेंगे तो कितना मिलेगा, फोर फोर एट और नाइन सेवनटीन लैम्डा, ठीक है। यहाँ से करेंगे तो टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू एट सब्ट्रैक्ट करेंगे टू और सेवनटीन, इसको इधर लेके आए तो नेगेटिव सेवनटीन, ठीक है। कैंसिल आउट करेंगे तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आई, नेगेटिव वन। अब हम क्या यहाँ पे, यहाँ पे क्यू में लैम्डा की वैल्यू रख देंगे तो value of a, value of a Q, तो लैम्डा रखेंगे तो नेगेटिव वन रखेंगे तो नेगेटिव थ्री और प्लस सिक्स करेंगे तो नेगेटिव प्लस का थ्री, और यहाँ से negative two plus seven five और यहाँ नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव और सेवन नाइन, तो ये क्या हो गया हमारे पास वैल्यू ऑफ क्यू जो कि फुट परपेंडिकुलर है, ठीक है। यहाँ हम कुछ पार्ट और लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के, तो हमने सेकंड पार्ट को उठाया है। तो यहाँ से हमें पता है इसको अगर समझें तो इसको वेक्टर फॉर्म में अगर समझा जाए तो कितना मिलेगा, x minus three upon two is equal to y negative four upon negative three is equal to z negative five upon कितना सिक्स।
और ये पॉइंट है तो इसको क्या करना है, लैम्डा के इक्वल रखना है। लैम्डा के इक्वल रखेंगे तो x की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, two lambda plus three, two lambda plus three, और y की कितनी होगी, negative three lambda plus four, और z की कितनी होगी, सिक्स लैम्डा प्लस का फाइव। तो उसी तरह से यहाँ से अगर लैम्डा की मैं वैल्यू चेंज करूंगा तो लैम्डा वेरी करेगा इधर उधर, ठीक है, लेफ्ट राइट। मान लो ये ए बी है हमारी, तो ए बी के लैम्डा के साथ चेंज करूंगा तो वेरी करता रहेगा, लेफ्ट राइट में क्यू से लेफ्ट राइट में हो सकता है, और कहीं ना कहीं कोई ना कोई वैल्यू जरूर बनी होगी लैम्डा के लिए जो रखूंगा तो क्यू आएगा, लेकिन मेरे को पता नहीं क्या रखना है वो। तो value of a Q, Q की मैं एज्यूम कर लेता हूँ फॉर एनी लैम्डा, यानी कि कोई लैम्डा रखा तो क्या आएगा मेरे पास, ये आ गई two lambda plus three comma negative three lambda plus four comma six lambda plus five. अब मेरे को लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जबकि मेरे को पता है direction ratio, direction ratio of a P Q, P Q के डायरेक्शन रेशो निकालूंगा तो यहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू लैम्डा प्लस का कितना हो जाएगा फोर, और थ्री लैम्डा में से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे थ्री लैम्डा नेगेटिव और टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो प्लस का टू कॉमा सिक्स लैम्डा में से फाइव करेंगे तो सिक्स लैम्डा। ये डायरेक्शन रेशो पी क्यू की। और direction ratio of A B, A B के डायरेक्शन रेशो क्या है, टू है, नेगेटिव थ्री है और सिक्स है। अब मेरे को पता है क्या होगा, P Q perpendicular A B, so इनकी प्रोडक्ट क्या आएगी, जीरो के बराबर आएगी, तो four lambda plus eight, negative negative positive nine lambda plus का नेगेटिव सिक्स, ठीक है, और सिक्स से करेंगे तो thirty six lambda is equal to zero. तो यहाँ से आप लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करके यहाँ रख सकते हो, उसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी। नेक्स्ट एक पार्ट और लेते हैं, सेम टू सेम काम है हमारा, ठीक है, तो इसको भी आप कंप्लीट कर सकते हो। सिर्फ कार्टेशियन इक्वेशन को अच्छे से बना रहा हूं मैं, इसको सही तरीके से लिख रहा हूं। तो negative four common, negative one common लेंगे तो x negative four upon negative two हो जाएगा, वाई बाई सिक्स, और यहाँ नेगेटिव कॉमन लेंगे तो z negative one upon negative three. अब फिर से वही लैम्डा के इक्वल मानना है, ये वैल्यू हमारे पास टू थ्री फोर कहाँ की, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, और इस लाइन की इक्वेशन ए बी की क्या है हमारे पास, ये इक्वेशन है और ये क्यू हो गया। तो सेम टू सेम आप इसमें भी मेथड अप्लाई करेंगे तो लैम्डा एक्स की वैल्यू क्या होगी, negative two lambda plus four, Y कितना होगा सिक्स लैम्डा, और जेड कितना होगा negative three plus negative three lambda plus one. तो फॉर एनी लैम्डा क्या मानेंगे, फॉर एनी लैम्डा Any lambda value of a Q, Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, negative two lambda plus four और plus six lambda comma negative three lambda plus one. और फिर क्या करेंगे हम, direction ratio of P Q निकालेंगे। Direction ratio of A B तो हमें गिवन है, क्या है, नेगेटिव टू सिक्स और नेगेटिव थ्री, और इन दोनों की डॉट प्रोडक्ट जीरो के इक्वल लेंगे और लैम्डा आएगा उसको हम क्या करेंगे, वापिस इस वैल्यू में क्या कर देंगे, पुट कर देंगे, तो क्यू की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ तक हमने सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।